नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। और आज मैं पर्यावरण का एक पाठ स्थानीय व्यवसाय लेकर आप लोगों के लिए आई हूँ। इसका बहुत ही इंपॉर्टेंट कलेक्शन लेकर आई हूँ। वैसे आपने जो पार्षदीय किताबें हैं जो उसमें भी मैंने देखा तो जो भी स्थानीय व्यवसाय के बारे में है वो ये है कि जैसे लकड़ी का सामान बनाने वाले को क्या कहते हैं, मिट्टी के बर्तन बनाने वाले को कुम्हार कहते हैं, ठीक है, जूते बनाने वाले को क्या कहते हैं, वो कौन-कौन से उपकरण का प्रयोग करते हैं। तो ये जो है वो बहुत ही बेसिक है और आपको भी अच्छे से पता है कि परीक्षा में ऐसा प्रश्न नहीं पूछा जाएगा, ठीक है। तो वो एक बुकों तक है, बच्चों के लिए है, लेकिन आपको पता है कि जैसे स्थानीय व्यवसाय टॉपिक दिया हुआ है तो स्थानीय व्यवसाय कोई छोटा टॉपिक नहीं है। पूरे भारत के स्थानीय व्यवसायों की अगर हम बात करें तो ये बहुत ही बड़ा टॉपिक है, तो इसमें कहीं से कुछ भी दे सकता है। तो अगर सिर्फ आपको इतना पता है कि मिट्टी के बर्तन वाल बनाने वाले को कुम्हार कहते हैं, ठीक है, और लोहे का काम करने वाले को लोहार कहते हैं, तो बिल्कुल भी आपकी तैयारी पूरी नहीं है, क्योंकि प्रश्न ऐसे नहीं आएंगे, बहुत ही कम चांस है। आप देख ही रहे हैं कि दिन ब दिन कितना टफ होता जा रहा है, तो बहुत ही कम चांस है कि ऐसे प्रश्न आए। तो वैसे इस टॉपिक में बहुत ज़्यादा है, लेकिन कुछ सेलेक्टेड क्वेश्चंस आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ। क्वेश्चंस नहीं, एक्चुअली वन लाइनर नोट्स हैं जो मैं आपको एक्सप्लेन करूँगी और आपको याद भी हो जाएगा अभी वीडियो देखते देखते ही। फिर भी अगर आपको कुछ याद नहीं होता है तो आप उसे नोट डाउन कर सकते हैं। लेकिन इसके पहले आपने अभी तक अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, क्योंकि हमारा नया चैनल और हमें आपके सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है। इस वीडियो को लाइक अगर आपको पसंद आए तो लाइक ज़रूर करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए पहला जो हमारा पॉइंट है वो क्या है कि ये देखिए ये क्वेश्चन इस टाइप से आएंगे कि किस पर्टिकुलर किसी व्यवसाय के लिए कौन सी जगह प्रसिद्ध है, या फिर पर्टिकुलर कोई जगह जो है वो किस व्यवसाय के लिए। तो दो तरह से प्रश्न आपके इसमें बन सकते हैं। तो हमारा देखिए पहला पॉइंट है कि फिरोजाबाद कांच की चूड़ियों के व्यवसाय के लिए प्रसिद्ध है, ये सबको पता है, ठीक है। और ये जो यहाँ पे मैंने पिक लगा रखी है वो चूड़ी ही बनाई जा रही है, ठीक है, चूड़ियाँ बन रही हैं उसी की पिक है। <laughs> तो फिरोजाबाद कांच की चूड़ियों के व्यवसाय के लिए प्रसिद्ध है, तो ये आपको पता होना चाहिए। सिर्फ कांच की चूड़ियों के लिए ही नहीं, कांच के जो भी सामान बनते हैं कांच के उद्योग के लिए प्रसिद्ध है फिरोजाबाद, ठीक है। तो सिर्फ ऐसा नहीं कि चूड़ियाँ आए और कांच बस लिखा हो, चूड़ियाँ ना लिखा हो तो आप कंफ्यूज हो जाएं। इसके बाद है आपका सूरत। तो सूरत की बात करें तो सूरत गुजरात में है, आपको पता है, और सूरत जो है वो कपड़ा उद्योग और डायमंड कटिंग के लिए और पॉलिशिंग के लिए प्रसिद्ध है, यानी हीरा जो डायमंड होता है उसके उद्योग के लिए प्रसिद्ध है। इसीलिए इस शहर को सिल्क सिटी या डायमंड सिटी के नाम से भी जाना जा सक जाता है। तो ये एक इम्पॉर्टेंट बन जाएगा कि किस सिटी, किस शहर को सिल्क सिटी के नाम से जानते हैं, या किस शहर को डायमंड सिटी के नाम से जानते हैं, या हीरा उद्योग के लिए कौन सा नगर प्रसिद्ध है। तो इस तरह के प्रश्न बन सकते हैं। आगे देखते हैं इसमें इसी क्रम में है कि लखनऊ चिकन की कढ़ाई के काम के लिए जाना जाता है, ये भी बहुत ही प्रसिद्ध है। जितने भी लोग उत्तर प्रदेश के हैं, जैसे कि मैं भी हूँ, तो पता ही है कि लखनऊ जो है वो चिकन की कढ़ाई के लिए कितना फेमस है। तो लखनऊ चिकन की कढ़ाई के लिए जाना जाता है। अगला देखते हैं बिना समय गवाए, चूँकि छोटा सा वीडियो है जिसमें आपको कम समय में ज़्यादा चीज़ें याद करनी है। ठीक है, वीडियो लॉन्ग बनाने से कोई मतलब नहीं है क्योंकि हमारा एम पढ़ाई करना है। फ़िलहाल समय बहुत कीमती है, समय बहुत कम है, बहुत ही जल्दी होने वाली है परीक्षा। तो देखते हैं, कानपुर चमड़ा उद्योग के लिए प्रसिद्ध है। ठीक है, और ये एक तो आपको पता है कि कानपुर चमड़ा उद्योग के लिए प्रसिद्ध है, ये बहुत ही फेमस बात है, तो हमें सब, हम सबको पता है। लेकिन ये ध्यान रखना है आपको कि इससे उत्तर भारत का मैनचेस्टर कह भी कहा जाता है। ठीक है, उत्तर भारत का मैनचेस्टर कहते हैं इसको। ये आपको ध्यान रखना है। प्रश्न आ सकता है कि उत्तर भारत का मैनचेस्टर किस शहर को कहते हैं, ये आपको पता होना चाहिए। दूसरा है आपका यूपी में, उत्तर प्रदेश में जो दिया सलाई उद्योग है वो कहाँ पर है, तो वो है बरेली में। चूँकि ये यूपी से रिलेटेड है तो इम्पॉर्टेंट है। और तो अगला है आपका डीजल से चलने वाले इंजनों का निर्माण कहाँ होता है, वाराणसी में होता है। देखिए ये भी उत्तर प्रदेश से संबंधित है, तो ये भी आपको याद करना है। डीजल से चलने वाले जो इंजन होते हैं गाड़ियों के या मशीनरीज के, वो कहाँ बनते हैं, वाराणसी में बनते हैं। इसके बाद है कि भारत में ऊन की पहली मिल जो है वो कहाँ स्थापित की गई थी, कानपुर में स्थापित की गई थी, कानपुर में। ठीक है, तो भारत की ऊन की पहली मिल कानपुर में, चूँकि उत्तर प्रदेश से संबंधित है तो आपको ये याद होना चाहिए। यहाँ पे मैंने सन भी दिखा रखा है कि कब स्थापित की गई थी, तो वो है 1870 ईस्वी में। तो ये आपको पता है कि भारत में मतलब 1870 के पहले ऊन की कोई भी मिल नहीं थी। अगला है आपका कि रेशम के व्यवसाय के लिए मैसूर जो है वो प्रसिद्ध है। अब देखिए यहीं पे कंफ्यूजन होता है, ठीक है। हमने ऊपर क्या देखा कि जो सूरत है वो सिल्क सिटी के नाम से फेमस है, यहाँ पे क्या है मैसूर जो है वो रेशम के व्यवसाय के लिए प्रसिद्ध है। तो यही चीज़ें आपको ध्यान रखनी है कि मैसूर रेशम के व्यवसाय के लिए प्रसिद्ध है, लेकिन उसे सिल्क सिटी नहीं कहते हैं। तो इस चीज़ को अगर आपको नहीं ध्यान रहे तो आप नोट डाउन कर लीजिए, एक दो बार देखेंगे याद हो जाएगा, कोई बड़ी चीज़ नहीं है। तो अगला प्रश्न देखते हैं, जूट को सोने का रेशा कहते हैं। एक्चुअली एक्चुअली जो जूट उद्योग होता है उसको सोने का रेशा कहते हैं। तो सोना, सोने का जो रंग होता है वो थोड़ा पीले टाइप का होता है, और जो जूट का रंग होता है वो भी कुछ कुछ वैसा ही होता है। इसीलिए जूट को जो है वो सोने का रेशा कहते हैं, जूट उद्योग को सोने का रेशा कहते हैं। इस दो तीन तरह से करके प्रश्न आ सकता है, कंफ्यूज नहीं होना है। अगला पॉइंट देखते हैं क्या है। भारत में सीमेंट उत्पादन सबसे अधिक कहाँ होता है, तो राजस्थान में होता है। ठीक है, सबसे अधिक सीमेंट उत्पादन राजस्थान में होता है। इसके बाद है कि भारत में चीनी मिलों की सर्वाधिक संख्या कहाँ है, तो उत्तर प्रदेश में है। ये इंपॉर्टेंट है, आपको पता है कि चीनी उत्पादन के लिए भारत जो भारत में सबसे ज़्यादा फेमस जो है उत्तर प्रदेश तो है ही, क्योंकि वहाँ के जो चीनी मिल हैं वो सबसे अधिक हैं। और कितनी है ये भी मैंने यहाँ पे लिख रखा है, 116 मिलें हैं टोटल पूरे भारत में चीनी की, भारत में नहीं उत्तर प्रदेश में। ठीक है, 116। भारत में तो बहुत सारी हैं, लेकिन जो उत्तर प्रदेश में है वो 116 है और सबसे अधिक हैं, इतनी अन्य किसी राज्य में नहीं है। आगे बढ़ते हैं चलिए। तो अखबारी कागज़ के लिए सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध कौन सा नगर है? नेपा नगर है, ये फेमस है बहुत ज़्यादा और इम्पॉर्टेंट भी, तो इसको याद कर लिए। अखबारी कागज़ जिसमें पेपर छपता है आपका न्यूज़पेपर, उसके लिए फेमस है नेपा नगर। फिर है भारत में लौह इस्पात उद्योग पर पूंजी निवेश सबसे अधिक हुआ है। देखिए भारत में जिस उद्योग में सबसे ज़्यादा पूंजी लगी है वो कौन सा है? वो लौह इस्पात उद्योग है। ठीक है, ये मुझे एक इंपॉर्टेंट पॉइंट लगा कि आपको पता होना चाहिए, इसलिए मैंने यहाँ पे नोट डाउन कर लिया है। परीक्षा की दृष्टि से ये कितना इंपॉर्टेंट है ये मैं इस पर कोई कमेंट नहीं कर सकती फ़िलहाल, तो क्योंकि नॉलेज शेयर करने से बढ़ता है तो मुझे अच्छा पॉइंट लगा तो मैंने इसको आप लोगों के लिए नोट डाउन कर लिया। अगला ये है कि देखिए भारत के चाय उद्योग में सबसे अधिक महिला कार्य करती हैं। तो आपको पता है कि भारत एक ऐसा देश है हमारा जहाँ आज महिलाएँ बहुत आगे तक जा रही हैं, लेकिन फिर भी आज के भी ज़माने में महिलाओं के लिए बहुत सारे उद्योगों में अभी नो एंट्री है या बहुत ही कम महिलाएँ उसमें काम कर रही हैं। ठीक है, तो यहाँ पे एक महिला होकर और किसी भी फील्ड में स्टार्टअप करना वो कितना डिफ़िकल्ट होता है तो वो हम सब जानते हैं, क्योंकि मैं भी, मैंने भी जैसे अभी अभी यूट्यूब की दुनिया में कदम रख लिया है तो मुझे समझ में आ रहा है कि कितनी ज़्यादा डिफ़िकल्टीज़ आ रही हैं, कोई सपोर्ट नहीं मिल रहा है, इवन फ्रेंड्स जो भी हैं अपने वो भी सपोर्ट नहीं कर रहे हैं, सबको लग रहा है कि अरे ये क्या टाइम पास है फालतू का। लेकिन मुझे लगता है कि ये नॉलेज शेयर करने से बढ़ता है और अगर हमें कोई काम करके खुशी मिलती है तो इसमें कोई बुराई नहीं है। तो आपको ये चीज़ ध्यान रखना है कि भारत में कौन से उद्योग में सबसे अधिक महिला, मतलब सबसे अधिक महिलाएँ काम करती हैं, तो वो है चाय उद्योग। आपने चाय के बगानों में देखा भी होगा कि वो रियल में आपने नहीं देखा होगा तो टीवीज़ में देखा होगा, चाय के बगान होते हैं, उसमें महिलाएँ जो है वो चाय की पत्तियाँ चुनती रहती हैं। उसके बाद है नेक्स्ट आपका, भारत में पेराई मिल व ताले का उत्पादन कहाँ होता है? अलीगढ़ में होता है। ठीक है, ताले के उत्पादन के लिए सबसे ज़्यादा फेमस कौन सा है? अलीगढ़। ठीक है, इसके बाद आपका भारत में पीतल के बर्तन सबसे अधिक कहाँ बनाए जाते हैं? तो ये बनाए जाते हैं मुरादाबाद में, पीतल के बर्तन सबसे अधिक मुरादाबाद में। तो ये इन पर्टिकुलर स्टेट या फिर ज़िला या फिर शहरों का जो है वो स्थानीय व्यवसाय है, जहाँ जो वहाँ पे फेमस है और अधिकतर लोग करते हैं। तो अब आप समझ गए होंगे कि स्थानीय व्यवसाय के अंतर्गत आपको सिर्फ वही नहीं पढ़ना है जो पार्षदीय किताबों में दी है, बल्कि इस तरह से अपनी तैयारी करनी है। तो यहाँ तो कुछ जो मुझे मोस्ट इंपॉर्टेंट लगे वो उसका कलेक्शन है। अगर इससे भी ज़्यादा आपको पढ़ने की इच्छा है और अगर आपके पास लगता है कि टाइम है, आपकी तैयारी हो चुकी है, आप एक्स्ट्रा पढ़ सकते हैं तो ज़रूर पढ़िए। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। कमेंट करके ज़रूर बताया करिए, आप लोग कमेंट नहीं करते हैं बिल्कुल भी, ना तो लाइक करते हैं ना तो कमेंट करते हैं, मतलब देख लेते हैं और लाइक कमेंट करने से क्या ना हमें भी थोड़ा सा उत्साह मिलता है। अभी स्टार्ट किया है नया तो थोड़ा सा एक मेंटल मोरल सपोर्ट मिलता है। तो आप सब शिक्षक बनने जा रहे हैं तो आपको पता होगा कि मोटिवेशन का कितना इम्पोर्टेंस है। तो <laughs> प्लीज़ लाइक करना एंड कमेंट करना मत भूलिएगा। और आगे भी ऐसी वीडियो आपको मिलते रहें, इसके लिए आप हमें सब्सक्राइब करना भी बिल्कुल नहीं भूलिएगा। ओके, तब तक के लिए नमस्कार।